इस ट्रायंगल में हम फिर से एक बड़ा सिंपल लेकिन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। A B C D is a trapezium in which A B is parallel to D C. तो ABCD हमें एक trapezium दी गई है और AB जो है ये पैरेलल दिया गया है CD के या कह लो DC के, ठीक है। तो ये हमें गिवन है। तो एक्चुअली trapezium होती ही एक ऐसी क्वाड्रिलेटरल है जिसकी दो साइड्स आपस में पैरेलल हो और दो साइड्स पैरेलल ना हो। तो ठीक है, ये हमने एक trapezium बना ली। And its diagonals intersect each other at the point O. तो ये दो diagonals आपस में O पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो show that A O over B O, A O over B O is equal to C O over D O, ठीक है। तो ये प्रूव करना है। देखो इसके लिए हमें फिर से वही बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम वो यूज़ करनी होगी। वो यूज़ करने के लिए मुझे एक लाइन कोई ऐसी ड्रॉ करनी पड़ेगी कि मैं कोई भी ट्रायंगल उठाऊं तो उसके बीच में कोई एक लाइन जो थर्ड साइड के पैरेलल हो, ठीक है। तो हमें करना क्या है कि मुझे AB या कह लो CD, क्योंकि ये दोनों आपस में पैरेलल हैं, तो इनके पैरेलल मुझे एक लाइन और ड्रॉ करनी है O पॉइंट से। या तो आप उसको इधर ड्रॉ कर लो या आप इसको इधर ड्रॉ कर लो, पूरी ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, O से लेके यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ जो AB के पैरेलल हो। तो ये मैंने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर ली और इस पॉइंट को मैं ई पॉइंट बोल देता हूँ, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन क्या है मेरी, draw O E parallel to A B which is further parallel to C D, ठीक है। तो बेसिकली ये लाइन इसके भी पैरेलल हो गई और इसके भी पैरेलल हो गई। अब इसका मुझे फ़ायदा क्या है, अब इसको आप अच्छे से अगर विजुलाइज करो तो ये दो डिफरेंट Triangles का पार्ट बन रही है। कैसे, देखो एक तो ये इस ट्रायंगल का पार्ट बनेगी, अगर आप देखो यहाँ से ये जो मेरी ट्रायंगल बन रही है AB D, तो ये एक इसका पार्ट बन रही है, ठीक है, ई एंड ओ एक इसका पार्ट बन गई। और दूसरा ये अगर मैं ये वाली ट्रायंगल ले लूँ ए डी एंड सी, इस ट्रायंगल को ले लूँ ए डी सी, तो ये थोड़ी छोटी बड़ी बन गई, उसको आप इग्नोर कर दो, ये सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे बना रहा हूँ। ओ एंड ई, तो एक ये इस ट्रायंगल का पार्ट बन गई, तो ये इसके पैरेलल है और यहाँ पे ये इसके पैरेलल है। तो ये अगर इसके पैरेलल है तो इसका मतलब क्या है, अगर मैं इसको ध्यान से देखूँ, ये अगर इसके पैरेलल है तो इसका मतलब ये इस ट्रायंगल की इन दोनों साइड्स को, इन दोनों साइड्स को बराबर की रेशो में डिवाइड करेगा, यानी कि this over this should be equal to this over this. और सिमिलरली यहाँ पे ये इसके पैरेलल है तो this over this should be equal to this over this. बस ये रिजल्ट यूज़ करना है हमने और वहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे, ये मैं अभी क्विकली कर देता हूँ। सो सो सबसे पहले मैं ये ट्रायंगल लेता हूँ, इन ट्रायंगल ABD, ठीक है, ABD, इसमें हमें पता है कि OE is parallel to AB, ये इसके पैरेलल है, क्यों? बाय कंस्ट्रक्शन, ठीक है, हमने कंस्ट्रक्शन की है खुद ही। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, AE over ED, AE over ED is equal to OB over OD, OB over OD। इसको आप ऐसे देख सकते हो, ठीक है, AE over ED is equal to OB over OD। इसको मैं बोल देता हूँ क्वेश्चन नंबर 1, और इसमें मैंने यूज़ क्या किया है, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। आप पूरा लिखना बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, प्रूफ अगर देखना हो तो टॉप राइट कॉर्नर में मैं लिंक दे रहा हूँ, आप उसको देख सकते हो। और अब मैं ये दूसरी वाली ट्रायंगल ले लेता हूँ, ठीक है, in triangle ADC, ADC, अब इसमें भी OE जो है ये पैरेलल है DC के, क्यों? अगेन बाय कंस्ट्रक्शन हमने खुद ही इसको ड्रॉ किया है। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, AE over ED is equal to OA over OC, इसको बोल दो इक्वेशन नंबर 2। और ये भी क्यों हो गया, because of basic proportionality theorem. तो अब फ्रॉम 1 एंड 2 मेरे पास क्या आ गया, ये भी AE over ED, ये भी AE over ED, तो इसका मतलब ये और ये आपस में बराबर हो जाएंगे। So from 1 and 2 OB over OD is equal to OA over OC। तो ऑलमोस्ट हम वहाँ पहुँच गए। हमें क्या चाहिए कि AO के नीचे BO चाहिए, या यूँ कह लो OA के नीचे OB चाहिए, ठीक है, OA के नीचे OB चाहिए, तो OB इधर चला गया OA के नीचे, और OC जो है वो इधर चला जाएगा, तो वो हो जाएगा OC over OD। और यही मैं प्रूव करना था, OA, OB, OC, OD, hence proved. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.